प्रिय भाई और बहनों, आप सभी ने रजनीश का नाम सुना होगा, ओशो जिसे कहते हैं। उन्होंने अपने प्रवचन में कहा था, मैं तुम्हें स्वर्ग या नरक का वादा नहीं करता। हर विश्वास और धर्म, मंदिर, मस्जिद, गिरजा व सभागृह आदि खुले दरवाजों का एक कैद खाना है। समस्त मानव जाति गुलामी का जीवन यापन कर रही है, इसलिए मैं तुम्हें एक नया जीवन दूंगा जो सभी धर्मों एवं विश्वास के परे है। उनके इस अनूठे संदेश ने दुनिया के लोगों को आकर्षित किया। इस प्रतिज्ञात नवजीवन और जीवन का सही अर्थ पाने के लिए बड़ी तादाद में लोग उनके आश्रम की ओर आने लगे। परंतु क्या वे इस संदेश के मुताबिक स्वयं को ढालने में सफल हुए? क्या उनके अनुयायी उनके द्वारा प्रतिज्ञाता अनंत जीवन को प्राप्त कर सके? किस हद तक वे अपने जीवन को स्वयं को संदेशानुसार ढालने में सफल हुए? यह हमारे लिए एक बहुत बड़ा प्रश्न है। आज संत योहन रजनीश से भी महान व्यक्ति यीशु को हमारे समक्ष प्रस्तुत करते हैं, जिन्होंने वास्तव में अपने संदेश के अनुरूप जीवन व्यतीत किया और स्वयं को क्रूस पर बलि चढ़ाकर अपनी प्रतिज्ञा को पूर्ण किया। आज यीशु हमें आश्वासन देते हैं कि वे स्वयं जीवन की रोटी है। यदि हम उनमें विश्वास करते हैं तो हम अपने जीवन में आने वाली चुनौतियों का सामना करने के लिए बल पाएंगे। आज का सुसमाचार स्वर्गीय रोटी अर्थात यूखरिस्त की व्याख्या करता है। यीशु क्रिस्त ने गलीलिया के लोगों के लिए एक आध्यात्मिक भोजन प्रस्तुत किया। यह आध्यात्मिक भोजन जिसे प्रभु अपने शरीर और रक्त के रूप में हमें देते हैं, और ये भोजन उन्हें आध्यात्मिक शक्ति के रूप में एक बल देता है। इसी के बारे में यीशु आज के सुसमाचार के द्वारा हमसे कहते हैं, स्वर्ग से उतरी वह जीवंत रोटी मैं हूं। यदि कोई वह रोटी खाएगा तो वह सदा जीवित रहेगा। जो रोटी मैं दूंगा वह संसार के लिए अर्पित मेरा मांस है। यहाँ यीशु स्वयं को रोटी के रूप में हमारे लिए अर्पित करते हैं ताकि हम अनंत जीवन प्राप्त कर सकें। उन्होंने स्वयं को हमारी शारीरिक भूख मिटाने के लिए नहीं, बल्कि आध्यात्मिक भूख मिटाने के लिए अर्पित किया।
यीशु हमें क्रिस्तीय में स्वयं को स्वीकार करने के लिए बाध्य नहीं करते। यह एक ईश्वरीय वरदान है जिसे स्वीकार करना अथवा अस्वीकार करना हम पर निर्भर है। लेकिन इस भेंट को स्वीकार करना अनंत जीवन को स्वीकार करना है अथवा अस्वीकार करना मतलब अनंत जीवन को अस्वीकार करना है। अब हम स्वयं को परख कर देखें कि यूखरिस्त में हमारा विश्वास मजबूत है या नहीं। क्या हम दृढ़ विश्वास के साथ परम प्रसाद को ग्रहण करते हैं? यदि यूखरिस्त में हमारा विश्वास दृढ़ है तो फिर क्यों हमारे जीवन में असंतोष, परिवारों में अशांति तथा समाज में असमानताएं क्यों है? द्वितीय वाटिकन महासभा के अनुसार क्रिस्तीय समुदाय की धड़कन यूखरिस्तीय संस्कार ही है। यह हमारे जीवन का केंद्र बिंदु है जिसके द्वारा हमें ईश्वर तथा एक दूसरे से जुड़े रहना चाहिए। आइए हम यूखरिस्त में ईश्वर द्वारा दिए गए अनंत भोजन के लिए तहे दिल से ईश्वर को धन्यवाद दें। हम अपने स्वर्गीय पिता से यह भी प्रार्थना करें कि यूखरिस्त के प्रति हमारे विश्वास को वे मजबूत करें ताकि हम अनंत जीवन प्राप्त कर सकें। आमीन।